उन्नीस सौ पंद्रह में यहाँ के नोट छपले बनी।
देखिए बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि 1915 में जब नोट देखा भी नहीं होगा किसी ने, नोट का कोई चर्चा भी नहीं होगा, मतलब उस समय इन्होंने नोट छाप करके और देश में बांटना शुरू कर दिया था उन लोगों को जो कि देश को आज़ाद करवाने का सपना देख रहे थे।
महापुरुष हमार अपन प्राण दे देलस देश खातिर।
हम्म।
उ तो पैसा खातिर चक्कर में ना रहे, उ तो देश का चक्कर में रहे जे हमार देश गुलाम बा।
हम्म।
फांसी चढ़ गई है जाली नोट हाँ जाली नोट।
जो छापा गया था उनके द्वारा। हाँ।
ये है सौ सौ दस रुपया का।
अच्छा।
ये है सांचा।
साचा है जो जिसमें बनाते थे।
ये सांचा है सब।
हाँ हाँ।
सब सीआईडी ऑफिस में रखा हुआ है।
अच्छा, सब अभी रखा हुआ है।
हाँ ये सब जाली नोट।
हाँ।
पाकल पाकल पनवा खियौले गोपी चनवा प्रीतिया लगा के भेजौले जेल खानवा गौले बनी। एक जवाब में उहो गौले बा कि नोटवा जे छापी छापी गिनिया भजौनी है mahendra misir ब्रिटिश के कहनी हलकान सगरे जहानवा में कोई बारा रहुआ है mahendra misir पड़ल बा पुलिसवा से काम।
विश्वास जीत लेता है और विश्वास जीतने के बाद गोपी चंद्र नामक वह दुष्ट प्राणी कहेंगे उस इंसान को जिसने विश्वासघात कर दिया।
बोले
इसके बाद mahendra misir को जेल हो जाता है। स्वार्थ के लिए अगर जिए होते, इन्होंने बहुत बड़ा बात कह दिया, एक शब्द कि मुझे अपना घर बना लेना है तो चांदी का महल, सोचिए चांदी का जो घर दिख रहा है ना, ऐसा घर, इससे भी विशाल घर चांदी सोना का बनवा लिए होते और आज उनको किसी चीज़ का, उनके परिवार को, उनको कमी नहीं।
स्वार्थ होता कि में।
लेकिन कभी उन्होंने अपने स्वार्थ और अपने परिवार के स्वार्थ के लिए देश को बेचने का काम नहीं किया, बल्कि देश के लिए अपने परिवार को भी उन्होंने नहीं समझा, परिवार को भी त्याग दिया और देश को ऊपर रख करके देश को आज़ाद कराया। लेकिन शर्म है आज के भारत के नेताओं पर जिन्होंने mahendra misir को उतना बड़ा दर्जा नहीं दिया जितना बड़ा दर्जा मिलना।
पूरे चाहिए।
भारत का कल्याण करने में mahendra misir का बहुत बड़ा योगदान था। उस चीज़ को मैं नहीं, पूरा देश और पूरा दुनिया जानता है। कई सारा बुक्स उन्होंने लिख दिया जेल में रहते हुए, जो कि आज बच्चे पढ़ करके, हम लोग पढ़ करके शायद बहुत कुछ सीख सकते।
था क्योंकि जो
बाबा ने सही बात कहा कि जो खाएगा नहीं वो लड़ेगा कहाँ से, शक्ति ही नहीं रहेगी तो फिर कहाँ से लड़िएगा।
कहाँ से लड़ेगा? भो आज प्रधानमंत्री आवे जलालपुर, आ हमारे घर में भोजन नहीं है, हमको अच्छा लगेगा वो भाषण?
हम्म। कैसे लगेगा? 16 मार्च 1886 को बिहार के chapra जिले के जलालपुर में एक ऐसे शख्सियत का जन्म हुआ जिन्होंने अंग्रेजों को, जो अंग्रेज हमारे देश को गुलाम बनाए, उन अंग्रेजों को गुलाम बनाने के लिए इन्होंने प्रयास करना शुरू किया। जब नोट छपता नहीं था, नोट चलता नहीं था, उस समय से इन्होंने नोट छापने का काम शुरू कर दिया था। इसके बाद इनके घर पे 3 सालों तक, mahendra misir जी की मैं बात कर रहा हूँ, पूरा देश और दुनिया उनको जानता है और chapra जिले का पहचान अगर है तो mahendra misir जी के वजह से बहुत बड़ा पहचान मिला chapra को और आज उस chapra को उनके वजह से जाना जाता है। उनकी कहानी इतनी लंबी चौड़ी है कि मैं बताने लगूँ तो शायद पूरा दिन कम पड़ जाएगा। उनके पोता हैं हमारे साथ, इनसे हम बात करने के लिए आए हुए हैं और बहुत सारी अनसुनी कहानियां हैं जो कि शायद हम और आप नहीं जानते होंगे, जिसको शायद गूगल भी नहीं बता सकता है। उन सभी कहानियों को भी हम जानने का प्रयास करेंगे। उससे पहले, सबसे पहले बाबा बहुत बहुत स्वागत बा।
तो हम रामनाथ मिश्रा, पौत्र पंडित महेंद्र मिश्रा जी।
हाँ।
बाबा हमार बहुत महान आदमी रहनी। जवना घड़िया अंग्रेजी हुकूमत रहे, बहुत भयंकर अत्याचार रहे।
हम्म हम्म। हम्म।
वो समय में यहाँ का जाली नोट छाप के
हम्म। हाँ।
क्रांतिकारी लोग के मदद करी।
हाँ हाँ।
यहाँ का <clears throat> हमरा के आईजी साहब बुलौनी पटना, आ जितना हमरा के आईजी साहब जौन हमरा ना जानकारी रहे तौन हमरा के आईजी साहब जानकारी देनी कि जब उन, उसका हाथ ऐसे किए कि जब उसका चूल्हा हिल गया तब सीआईडी डिप्यूट हुआ।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ।
तो आपके गांव के एक व्यक्ति गुड फेथ में दिया सूचना, तब यहाँ से सीआईडी आपके यहाँ गया है।
हम्म।
और जो गोपीचनवा था वो गोपीचनवा नहीं है,
हाँ।
प्योर अंग्रेज है।
हाँ।
अच्छा, सब लोग जानते हैं कि गोपीचनवा है, नहीं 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 नहीं, प्योर अंग्रेज है आईजी साहब का।
हम्म
उसके बाद से लगे बताने कि उनका असली फास्ट फ्रेंड कौन है आपको मालूम है?
हम्म।
हम जी वही साल तो हमारे जन्म हुआ कि मृत्यु का साल, चितरंजन दास,
हम्म। हाँ।
प्योर क्रांतिकारी थे चितरंजन दास। ये खाली नमरी छाप छाप कर देते, अब हिंदुस्तान में मार नमरी के पैसा के ढेर ढेर लगा दिए। जब उसका अर्थव्यवस्था भंग होने लगा तब सीआईडी डिप्यूट हुआ।
हम्म।
और किसी तरह से हमारे यहाँ सीआईडी आ गया। तीन साल तक उसको पता भी नहीं चलता था कि नोट कहाँ छपता है। तो क्या पता चले, हारमोनियम में मशीन है, तबला में है, गए प्रोग्राम देने बनारस, सब क्रांतिकारी लोगों को पता है कि बनारस उसी जगह छप गया रात में।
हाँ।
फिर चला आया इलाहाबाद, कलकत्ता, असम, जहाँ तहाँ उसी जगह प्रोग्राम हो जाता था, बन जाता था कि अ- अमुक दिन फला जगह, सब क्रांतिकारी लोग वहाँ पहुँच जाते। आ इतना गरीबी था तो जिसका लड़ने का खाने का न हो वो लड़ाई लड़ेगा। किसी का जूता गोड़ में नहीं। हम लोग देखे हैं chapra कचहरी में जो आप पत्तल खा के बिक देते हैं, दस आदमी खड़ा है उस पत्तल को चटने के लिए, हमारे आँख के सामने की बात है, हम देखे हैं इतना गरीबी।
बताइए।
इन्होंने रोज छाप करके सारी लोगों को मदद किए, एक समूह तैयार किए। और उसके बाद से तब जब यहाँ पर अरेस्टिंग हो गया वो सी आई सी आई डी न पत्ता। बहुत विश्वासी नौकर था हमारे बाबा का।
हम्म।
गोपचनवा गोपचनवा यहाँ के लगनी चाल करे जे गोपचनवा गोपचनवा है नहीं के कहली जज साहब का लगल लौकर गोपचनवा। तो बाबा हुआ कहलन कि पाकल पाकल पनवा खियवले गोपी चनवा प्रीतिया लगा के भेजा जेलखनवा।
हम्म।
तो वो बाबा का संग है ओकर वो पर्सनालिटी कहल जे नोटवा जे छापी छापी गिनिया भजनिया महेंद्र मिसिर ब्रिटिश के कोई नहीं परेशान, ओहो गौलक।
हम्म।
ई गानवा फेमस बा।
हाँ हाँ पूरा।
तो यहाँ के यहाँ से हो गए बीस साल के सजा। तो जेल में बुला के बाबा कहनी हमारा पिताजी के जो चला जा कलकत्ता, चितरंजन दास बैरिस्टर है मेरा दोस्त, वो लड़ेंगे मुकदमा।
हम्म। हाँ।
कागज लेके यहाँ का आ चितरंजन दास के अथक परिश्रम से यहाँ के फांसी नहीं भइल, दस साल के सजा भइल, सेंट्रल जेल बक्सर। आ वही जेल में जब यहाँ का बसंत ऋतु रहे, पीपर के पेड़ रहे, सुबह में चार बजे है के भैर भी टनले रहनी।
हम्म।
तो जेलर का भइल कि कौन कोई दिखाता है, जेलर उनकर पत्नी आ यहाँ का तब तक आभास हुआ का हो गइल कि कोई कहले जे एक ठो और, एक ठो और गौनी, एक ठो और, चार ठो। वह कहले जे मिश्रा जी अब इसको जेल मत समझिएगा, ये आपका घर है, किसी तरह का हमारे दो बच्ची है, इनको संगीत में पारंगत कर दीजिए। वहाँ का डेरा में यहाँ शिफ्ट हो गई। आ सब कलम किताब कापी सब लगनी वहाँ के देवे, यहाँ का लगनी रामायण लिखे।
हम्म।
तब महेंद्र संगीत अपूर्व रामायण सातों कांड यहाँ का रचना कैनी। उद्धव राधिका संवाद, महेंद्र मयंक, महेंद्र विनोद, नाना तरह के ग्रंथ के रचना कैनी जो राष्ट्रभाषा परिषद में प्रकाशन का क्रम में बा। बस दस दिन पाँच दिन में हम निकले चाहता। तो वो महापुरुष के जौना देखी नमरी छपनी अर्थव्यवस्था भग गई, वो व्यक्ति के मकान नहीं
जी बिल्कुल, दुर्भाग्य है व्यक्ति का।
रह के। तीसरा पुश्त हम, हमरा पिताजी भी ना बनौनी, मुकदमे में रह गनी, हम तीसरा पुश्त ये घर बनौनी, वहाँ का मकान नहीं है।
हम्म।
कहीं बैंक बैलेंस पाँच रुपया नहीं है,
हाँ।
पाँच कट्ठा वहाँ का नाम से जमीन नहीं है।
आ जवना नंबरी से अर्थव्यवस्था भंग हो गई,
हाँ।
सारी क्रांतिकारी लोग के मदद कैनी,
हम्म।
वो सब लोग का रहे ईमानदारी।
विश्वास।
देश लौकत रहे जे हमार देश गुलाम हो गइल बा, जानी रह के का करी।
हम्म।
आज तो लोग दोसर बात हो गइल बा, आज तो खाली पैसा रह गइल बा, देशभक्ति।
देखिए हम्म। देखिए, जिस इंसान ने देश को आज़ाद करवाने में एक बहुत बड़ा योगदान दिया, शायद मुझे लगता है कि महेंद्र मिसिर अगर न होते बिहार के chapra के जलालपुर के, तो मुझे लगता है कि भारत उस समय आज़ाद नहीं हो पाता। इस बात को झुठलाया नहीं जा सकता है। बहुत सारे क्रांतिकारी लोगों का नाम आप सुनते आ रहे होंगे, लेकिन महेंद्र मिसिर का नाम एक सबसे ऊपरी स्तर पर इसलिए लिया जाना चाहिए और लिया जाता भी है, क्योंकि महेंद्र मिसिर ने नोट छापने का जो काम किया, उसके बाद क्रांतिकारी लोगों का मदद किया, क्योंकि बाबा ने बताया कि गरीबी इतनी थी, ये तो अपने ज़माने की बात बता रहे हैं, उसके पहले सोचिए कि कितनी स्तर की गरीबी होगी कि लोग मतलब इनके ज़माने में जब पत्तल फेंक दिया जाता था, खा करके अच्छे लोग फेंक देते थे, तो गरीब लोग उस पत्तल को चाट करके अपना भूख मिटाने का काम करते थे। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि देश में गरीबी का, बदहाली का स्तर इतना नीचे होगा उस समय। आज तो खैर हर किसी के पास इतना है कि खाने को तो ज़रूर है, फ़ोन है, सब कुछ है, आज कुछ गरीबी नहीं है, लेकिन गरीबी तो उस समय के लोगों ने देखा है। और उस समय, उस समय हम चाहेंगे कि इन सभी तस्वीरों को एक बार दिखाया जाए बाबा के माध्यम से। इन सभी नोटों को छाप करके उन्होंने देश में जो अंग्रेजी, अंग्रेजी शासनकाल था उसकी अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से भंग कर दिया, जिसके बाद उनके घर पे तीन सालों तक, सोचिए तीन सालों तक एक इंसान की असलियत को पता करने के लिए ब्रिटिश शासन ने एक नौकर भेजा जिसका नाम गोपी चंद्र रखा गया, जबकि वो ब्रिटिश था, लेकिन गोपी चंद्र नाम रख करके उसको इसलिए लगाया गया ताकि विश्वास हो जाए। महेंद्र मिसिर जी को उस पर विश्वास हो गया। तीन सालों तक उनके साथ रहता था, उनके घोड़ों का स-, देख रेख करता था, घर साफ करता था, झाड़ू पोछा का काम करता था और विश्वास जीत लेता है। और विश्वास जीतने के बाद गोपी चंद्र नामक वह दुष्ट प्राणी कहेंगे उस इंसान को जिसने विश्वासघात कर दिया। इसके बाद महेंद्र मिसिर को जेल हो जाता है, बीस साल की सजा सुनाई जाती है। लेकिन उनके जो चितरंजन दास मित्र थे, सबसे घनिष्ठ मित्र, उनके कारण उनकी सजा दस साल माफ हो जाती है और दस साल की सजा काट कर फिर दस साल की सजा काटने के बाद फिर वापस निकले थे क्या?
दस साल अथी ओ घड़िया एगो अंग्रेज जु पंचम जज के अथी पर जुबली मनावे अंग्रेज, ओकरा जन्म दिवस पर एक मिनट खातिर जेल खोलल जाए, लेकिन उ कागजे में केहू के मालूम न रहे।
हाँ। हम्म, हम्म। हाँ। हाँ।
सुपरिटेंडेंट के लड़की के यहाँ का जब पारंगत कऽ दहनी संगीत विद्या में, तो वह कहले तुम अपने गुरु जी को निकाल दो।
हम्म। हम्म।
कैसे? बारह बज के एक मिनट पर जेल का दरवाज़ा खुलेगा और जो निकल गया उस पर से केस सब समाप्त।
हाँ।
आके कहलस बाबा से, बाबा के विश्वास ना भइल, ये ऐसा सब होला ना रुआ चली चली बारह बजे रात के लिया आई, ठीक हो गेट खोलो, बाबा निकल गए। तीन साल पहले ही जेल से निकल गए।
वाह।
तो वहाँ सब हम महान रनी
अच्छा एक चीज़ हम पूछें, जेलर जो था वो ब्रिटिश ही था? उस समय का जो जेलर होगा वो ब्रिटिश ही होगा?
ना, ब्रिटिश का वो नहीं थे, मुजफ्फरपुर के थे।
हाँ। अच्छा जेलर मतलब भारत के थे जिन्होंने मदद किया, जिसके वजह से निकल गए बहुत जल्दी।
हाँ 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 हाँ, अंग्रेज नहीं करता।
हाँ, अंग्रेज तो नहीं करता, वो तो देशद्रोही था, अंग्रेज जो लोग थे।
रामायण लिखवाने में इनका योगदान है जेलर साहब का, सुपरिटेंडेंट का, जेल सुपरिटेंडेंट का।
हम्म, हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आ, अभी राज पॉलिटिक्स का बताए बताइएगा, आज का पॉलिटिक्स जो है बताइए, उनका अभी तक स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा नहीं मिला,
अच्छा अभी तक स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा नहीं मिला है उनको?
नहीं मिला। भारत रत्न उनको मिलना चाहिए।
बिल्कुल मिलना चाहिए, इसमें तो कोई शक ही नहीं है।
ऐसा सरकार के खाली पॉलिटिक्स बा,
बिल्कुल।
खाली पॉलिटिक्स।
देखिए एक दर्द है और दर्द नहीं है, मतलब कितना बड़ा, मतलब देश में हमारे मतलब पॉलिटिक्स कितनी गंदी हो गई है कि महेंद्र मिसिर जैसे लोगों को भारत रत्न नहीं मिल सकता है, स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा नहीं मिल सकता है, तो फिर किसे मिलेगा? जिस इंसान की वजह से भारत आज़ाद हो गया, जिस इंसान ने भारत के ब्रिटिश शासन जब था उस समय ब्रिटिश शासन को हिला कर रख दिया था, जिसके लिए तीन सालों तक सीआईडी लगाना पड़ा, उस इंसान को ना ही स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा मिला है। बाबा के हिसाब से मुझे इस बात की जानकारी नहीं थी। स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा नहीं मिला है, ना ही भारत रत्न मिला है। मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, तमाम लोग आप लोग बताइएगा कि महेंद्र मिसिर को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। अच्छा नोट को हम चाहेंगे एक बार दिखाइए आप, एक बार जो नोट है इसको एक बार दिखाइए और बताइए हमको इसके बारे में,
हाँ, यही है जाली नोट।
जो छापा गया था उनके द्वारा।
हाँ, जाली नोट।
हाँ।
ये है सौ सौ दस रुपया का।
अच्छा।
ये है सांचा,
साचा है जो जिसमें बनाते थे।
ये सांचा है सब, सब सीआईडी ऑफिस में रखा हुआ है।
हाँ हाँ। अच्छा सब अभी रखा हुआ है।
हाँ, ये सब जाली नोट।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
ये भी सब जाली नोट, सब जाली नोट का
हम्म, सभी जाली नोट है जो उनके द्वारा बनाया गया था।
हाँ बनाया गया है।
देखिए इसके सांचे को भी रखा गया है यहाँ इसके बगल में, ये सांचा है ना,
हाँ ये देखिए। हाँ ये देखा जाए जाली नोट।
जाली नोट लिखा भी गया है, मास्टर प्रिंट देख सकते हैं ब्लॉक से।
हाँ।
तमाम ये वो चीज़ें हैं जो कि भारत के नक्शे को बदल करके रख दी थी। भारत आज़ाद हुआ इन सभी चीज़ों के वजह से हुआ था, क्योंकि अगर ये नोट नहीं छापे गए होते तो स्वतंत्रता सेनानी जो लोग थे, क्रांतिकारी लोग थे, दिखाइए सौ का नोट है ये।
ये सौ रुपया का है सौ। अब देखिए, जब अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में पाँच रुपया का नोट भारत में छपा,
हाँ।
उन्नीस सौ पैंतीस में रिजर्व बैंक की स्थापना हुई भारत में,
स्थापना हुई, हाँ।
आई इनका चौबीस में अरेस्टिंग हुआ,
हम्म।
तो नंबरी कहाँ से आ गया छपना मशीन? जब चौबीस में इनका अरेस्टिंग है नंबरी छपने में, अट्ठाईस में पाँच रुपया का नोटे छपा है भारत में।
हम्म। बताइए, मतलब इस दिमाग का आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं कि वो दिमाग कैसा था, कहाँ से था। और बिल्कुल बिल्कुल जांच का विषय है और इस पे जांच ऐसा होना चाहिए कि आखिर माइंड होता वो कहाँ से उनके पास आया।
भयंकर जांच के विषय है। पहिलका स्वतंत्रता सेनानी थे
हम्म, हम्म,
जिन्होंने इतना भयंकर कांड किया है
बिल्कुल। अच्छा, एक एक चीज पूछेंगे आपसे बाबा, मुझे जहां तक लगता है कि अगर ये ना होते तो भारत उस समय आजाद नहीं हो पाता, ये तो सच है।
उस अंग्रेज के खिलाफ। हाँ सच है। क्रांतिकारियों को इनका गाना लिखने में बंद था कि सरकार अंग्रेज के खिलाफ किसी तरह का गाना मत लिखिए, काहे कि आप अरेस्ट हो जाइएगा, हम लोगों का मिशन खत्म हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। हम्म।
तो सारी लोगों का अर्थव्यवस्था व्यवस्था यही किए हैं, आर्थिक मदद सारी लोगों के किए हैं।
बिल्कुल, जो कि जो कि सबसे जरूरी था, क्योंकि जो बाबा ने सही बात कहा कि जो खाएगा नहीं वो लड़ेगा कहाँ से, शक्ति ही नहीं रहेगी तो फिर कहाँ से लड़िएगा।
कहाँ से लड़ेगा भो आज प्रधानमंत्री आवे जलालपुर, हमारे घर में भोजन नहीं है, हमको अच्छा लगेगा वो भाषण?
हम्म। कैसे लगेगा? अच्छा देखिए, ये उस महेंद्र मिसिर के पोता हैं जिस महेंद्र मिसिर ने भारत को आज़ाद कराया और स्वतंत्रता सेनानी थे, लेकिन दर्जा नहीं मिला, आज तक दर्जा नहीं मिला और दर्द है यह। और सोचिए कितनी गंदी पॉलिटिक्स हमारे बिहार और भारत की हो गई है। बिहार सरकार भी इस पर चर्चा करना नहीं चाहता है, उठना चाहिए कि नहीं उठना चाहिए आवाज़ इस पे सदन में कि महेंद्र मिसिर का घर आखिर आज तक बाबा ने हालांकि ये घर बनवाया, उनके जो पुत्र थे उन्होंने घर को नहीं बनवा पाए। घर सरकार को देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? आज तो खैर मिल रहा है, लेकिन इन लोगों को क्यों नहीं मिला? वो सभी सुविधाएं मिलनी चाहिए जो कि जो कि बड़े-बड़े नेताओं को मिलती है, वो सभी सुविधाएं इस परिवार को इसलिए मिलनी चाहिए क्योंकि पूरे भारत का कल्याण करने में mahendra misir का बहुत बड़ा योगदान था। उस चीज़ को मैं नहीं, पूरा देश और पूरा दुनिया जानता है। कई सारा बुक्स उन्होंने लिख दिया जेल में रहते हुए, जो कि आज बच्चे पढ़ करके, हम लोग पढ़ करके शायद बहुत कुछ सीख सकते हैं। देश प्रेम क्या होता है वो सभी चीज़ों को उन्होंने सिखाने का काम किया है। और आज भी उनका परिवार कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि नहीं मिला जो सुविधा मिलना चाहिए था। स्वतंत्रता सेनानी थे, उसके बाद जब सुविधा नहीं मिला तो हम आप किस तरह से उम्मीद कर सकते हैं इस भारत सरकार से। तो बाबा सांसद साहब से बात तो थोड़ा कि ना कि ये सब विषय पर कि लोगों के कुछ मिले के चाहिए सांसद से यहाँ।
केकरा से? सांसद से होला बात, बात होला।
हम्म,
आजकल के स्वतंत्रता सेनानी जानतनी बा जेकर स्वतंत्रता के बाद जन्म भइल बा।
हम्म। काहे जे आजाद करेले खूब ओकर तो महत्व सबसे ज्यादा बा। न तो न तो होइए ना पाई भारत आजाद।
हाँ उहे रखल बा। ना तो आज जे हमार महापुरुष अपन प्राण दे देहलस, फांसी चढ़ गईल,
हम्म, हम्म।
हैं वल्लभ भाई पटेल तो है फांसी भइले खुदीराम बोस, बहुत बहुत महा ये लोग के भी शिकायत करता नेता लोग आज के।
खुदीराम बोस, हाँ। हम्म, एक बताइए, खाली राज वोट खातिर, खाली वोट खातिर दूगो
धिक्कार के बात हो, वोट खातिर ऐसे वोट मिली और बिगड़ी वोट। जे महापुरुष हमार अपन प्राण दे देलस देश खातिर,
हम्म,
उ तो पैसा खातिर चक्कर में ना रहे, उ तो देश का चक्कर में रहे जे हमार देश गुलाम बा।
हम्म।
फांसी चढ़ गई है सब लोग।
अच्छा, देश के बारे में ही ना वहाँ के सोचनी तब ना देश के क्रांतिकारी लोग के मदद कैनी।
तब न कहनी मदद।
चाहती तो अपन सब कर लेती सब कुछ अपना खातिर।
सब भाषण से यहाँ के प्रभावित हो गई नहीं कि ना ना उ- उ- जे रहले अभयानंद जी क्रांतिकारी के उस्ताद,
आज हम्म, हम्म,
यहाँ के तो जात रहनी एगो संगीत अथी में लड़काई में तो यहाँ के सब रहे खाली ल- कुश्ती आ संगीत।
हाँ, हाँ,
पर्सनालिटी बहुत तकड़ा रहे। शाम के बेरा रहे, यही जो खैरा का लगे एगो बहुत बड़ा फंक्शन रहे,
हम्म,
तो सवारियों कोनो ना, साइकिलो ना केहू का, का सवारी रहे तो घोड़ा,
हम्म, हाँ, घुड़सवारी भी के शौक रहे वहाँ के बहुत।
आना तो बैलगाड़ी।
हाँ,
तो घोड़ा रहे तब पिताजी के डरे घोड़ा नहीं लेत, और पैदल दौड़ के जैसे गईनी है कारवा पोखरा पर,
हम्म, हम्म,
खैरा खैरा पोखरा पर, तो चार पाँच आदमी साधु बैठल रहल महावीर जी का मंदिर तो देखल चल कैल।
कहले एगो संगीत अथी बा फंक्शन बा का संगीत में रुचि बा बेसी?
हम्म।
<laughs> बहुत बा। उहे लोग अभयानंद जी कहले जे ई शरीर मिलल बा संगीते गावे खातिर। ई नइखे मालूम जे हमनी के बेड़ी लागल बा गोर में।
हाँ हाँ।
फिर हमनियो के बाल बच्चा जे भी जन्म ली ओकरा बेड़िया लागत रही।
हम्म।
ई शरीर रह के का करी?
हम्म।
बहुत ऊंच नीच बैठावल लोग वहाँ के लेके चला गए कलकत्ता। अब यहाँ हो गइल कि अपहरण हो गइल वहाँ के कहाँ चल गइनी कहाँ चल गइनी छः महीना पहले दूरसंचार के व्यवस्था न रहे। हाँ खानी तो लोग जा छप बाहर तक कहे लोग जे पहुँचता के एगो चिट्ठी भेज दी हो।
हाँ चिट्ठी से पहले वो है अभी हाँ पहुंच गए।
पहुँचता के ओकरा पहले तो और कुछ न रहे।
हाँ।
ओकरा बाद से उहे सी आर दास माने चित्तरंजन दास का बड़ा भारी क्रांतिकारी रहलन चित्तरंजन दास जकरा रेल कारखाना बा ओही जैसे वहाँ का रूप धऽ
हम्म। हम्म हम्म। शुरुआत भइल। हाँ। अच्छा वहाँ के गीत हम चाहेम कि एगो कोनो रुआ बताई जौन की गीत वहाँ के बहुत सारा संगीत बा वहाँ के रुचि रहे एगो कोनो गीत रुआ माध्यम से हम चाहेम कि तनी हो जाए।
और जेलवा में जब वहाँ के अरेस्टिंग भइल जज का लगे खड़ा भइनी तब ई पुलिस इंस्पेक्टर वहाँ पहुँचल बा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब जब देखनी पुलिस इंस्पेक्टर के बाबा
हाँ।
तो उनका का बुझा गइल जे ओ ई सी आई डी है हमरा के पकड़ौले बा।
हाँ हाँ।
तो वे कहनी कि नोट पाकल पाकल पनवा खियौले गोपीचनवा प्रीतिया लगा के भेजौले जेल खानवा गौले बनी।
हम्म।
एक जवाब में उहो गौले बा कि नोटवा जे छापी छापी गिनिया भजौनी है mahendra misir ब्रिटिश के कहनी हलकान सगरे जहानवा में कोई बारह रहुआ है mahendra misir पड़ल बा पुलिसवा से काम गौले रहे वो।
हम्म। हम्म।
ई वायरल बा पूरा गीत।
हम्म तो पूरा। देखिए ये महेंद्र मिसिर जी के पोता हैं और कहानी बहुत ही डीपली है, जब सुनिएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा, लेकिन जितना अच्छा आपको लगेगा उतना भी छोटा कहानी नहीं है। कहानी बहुत लंबी चौड़ी है, लेकिन कई सारी अनसुनी कहानियाँ इस वीडियो में आपने देखा होगा जो शायद आज से पहले आप नहीं जानते होंगे, नहीं देखे होंगे। जो कहानी नोट छापने का था कि नोट
अट्ठाईस में तो पाँच रुपया के नोट छपल बा भारत सरकार में, भारत में सरकार का अंग्रेज गवर्नमेंट छपवले भी है पाँच रुपया के नोट अट्ठाईस में।
हम्म। हाँ, पैंतीस हाँ। हाँ।
आ पैंतीस में रिजर्व बैंक के स्थापना बा।
स्थापना भइल हाँ।
आ यहाँ का चौबीस में अरेस्ट बनी नमरी छपला में दस टकिया तो और पहले छपाइल हुई।
ओकरा पहिले कई साल पहिले छपात हो गए। हाँ हाँ।
तीन साल तो पहले यह इंस्पेक्टर रहे ओ घड़ी तो इक्कीस भइल चौबीस से तीन घटा दी तो इक्कीस भइल।
सी I D हाँ। हम्म। हाँ इक्कीस।
तो इक्कीस में तो यहाँ सी I D आयल इक्कीस के पहले और छपाइल तब न तो हल्का मचल हुई तब सी I D का रिपोर्ट हुई तब सी I D I.
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ। देखिए तो जब
यानी पंद्रह उन्नीस सौ पंद्रह में यहाँ के नोट छपले बनी।
देखिए बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि 1915 में जब नोट देखा भी नहीं होगा किसी ने, नोट का कोई चर्चा भी नहीं होगा, मतलब उस समय इन्होंने नोट छाप करके और देश में बांटना शुरू कर दिया था उन लोगों को जो कि देश को आज़ाद करवाने का सपना देख रहे थे, आज़ाद करवाने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे अंग्रेजों से, जिनको खाने का मतलब कह सकते हैं कि हैसियत नहीं था, खाने को मोहताज थे, उन लोगों को आर्थिक रूप से मदद करते थे, जा जा करके, बुला करके, सभा करके, कहीं कहीं जाकर छुप के, क्योंकि अंग्रेजों को जब पता चल जाता तो इन पे खतरा आ जाता, इनको भी मार दिया गया होता। लेकिन कैसे भी अपने आप को बचाकर देश को आज़ाद करवाने के लिए देश को सर्वोपरि रख करके इन्होंने काम किया। नोट छापा 1915 से लेकर के 1921, 22, 23 तक छापा होगा, तब सीआईडी लगाया गया, तब इनकी अरेस्टिंग हुई और तब जाके कहीं ना कहीं भारत आज़ाद हुआ, क्योंकि इन्होंने इतना अपना योगदान दिया जिसके वजह से क्रांतिकारी लोगों की मदद हुई और क्रांतिकारियों ने मिल करके, इनके साथ मिल करके देश को आज़ाद कराया था।
कॉमन सेंस देखी ना, कॉमन सेंस।
हम्म, हाँ,
मान ली जहिया वहाँ के नमरी छपले बनी बारह रुपये भरी सोना रहे
हम्म, हाँ,
आ नमरी छपले बनी अगर चाहती तो चांदी के घर बना देले रहती।
हाँ, बिल्कुल, हाँ, हाँ,
जेंगा आज एगो मुखिया जीत गइल बा ओकर जाके स्थिति देखी,
हाँ, हम्म, सही बात है, हाँ, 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 छोड़िए, हाँ,
मुखिया के देखी, सरपंच के देखी, M L M P के तो बातें हला हटा दी, आ जे नमरी छपता ओकरा के मरई नहीं खे।
बिल्कुल
ई तो कॉमन सेंस बा, जांच के विषय बा कि तब ई नमरिया भइल का, ई सब संपत्ति वहाँ का अगर अपना के छपती तो का भइल।
सही बात है, हाँ, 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 सोचिए, कभी अपने बारे में सोचे होते।
जे वहाँ के ससुराल पच्चीस बीघा हमर तरका तेनुआ बाबूजी के ममहर पच्चीसों बीघा बाबूजी लिख के लड़ गइल बानी मुकदमा, पच्चीस बीघा।
हम्म, तो देखिए, स्वार्थ के लिए अगर जिए होते, इन्होंने बहुत बड़ा बात कह दिया एक शब्द में कि अगर स्वार्थ, इनका स्वार्थ होता कि मुझे अपना घर बना लेना है तो चांदी का महल, सोचिए चांदी का जो घर दिख रहा है ना, ऐसा घर, इससे भी विशाल घर चांदी सोना का बनवा लिए होते और आज उनको किसी चीज़ का, उनके परिवार को, उनको कमी नहीं। लेकिन कभी उन्होंने अपने स्वार्थ और अपने परिवार के स्वार्थ के लिए देश को बेचने का काम नहीं किया, बल्कि देश के लिए अपने परिवार को भी उन्होंने नहीं समझा, परिवार को भी त्याग दिया और देश को ऊपर रख करके देश को आज़ाद कराया। लेकिन शर्म है आज के भारत के नेताओं पर जिन्होंने mahendra misir को उतना बड़ा दर्जा नहीं दिया जितना बड़ा दर्जा मिलना चाहिए था। मैं मांग करता हूं आज इस वीडियो के माध्यम से कि mahendra misir के परिवार को बना बनाया एमपी सांसद लोगों का जो घर होता है उससे भी बढ़िया घर मिलना चाहिए, उससे भी बढ़िया उनको आवास और सारी चीज़ें सुविधाएं मिलनी चाहिए और उनको भारत रत्न से सम्मानित उनके परिवार को करना चाहिए उनके नाम से। बाकी आपकी क्या राय है इस पूरे वीडियो पर बताइएगा। वीडियो अगर करें तो बहुत लंबा हो जाएगा, शुरू में ही मैंने आपको बता दिया था, इतना स्टोरी है। अगर अच्छा लगेगा आप लोगों को, आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स देंगे तो मैं कोशिश करूंगा ये आगे फिर से आकर इसके आगे की कहानी जाने। तब तक के लिए बहुत बहुत आभार, जय हिंद।